नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज की इस वीडियो में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। तो वीडियो जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब न किया तो सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके के अपडेट्स मिलती रहें। सबसे पहली सूचना है कि प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों में बाबुओं की बम्पर भर्तियों की प्रक्रिया तेज। अभी कुछ दिनों पहले समाचार पत्रों में एक सूचना आई थी कि उत्तर प्रदेश के जितने भी महाविद्यालय विश्वविद्यालय हैं, जितने भी इस तरीके के संस्थान हैं, सभी संस्थानों में गैर शिक्षणेतर जो कर्मी होते हैं, बाबू इत्यादि, उनकी भारी कमी है। या तो संविदा से काम चलाया जा रहा है या प्रतिनियुक्ति से काम चलाया जा रहा है। इसलिए अब इन विभागों में बड़ी भर्ती की जो प्रक्रिया है वो तेज कर दी गई है। उसके बारे में आज से फिर से बहुत सारे समाचार पत्रों में ये सूचना आई है कि यूपी के विश्वविद्यालयों में जल्द खुलेगी भर्ती, राजभवन ने सभी कुलपतियों से मांगी खाली पदों की जानकारी। नीचे लिखा है कि यूपी के सभी राज्य विश्वविद्यालयों के कर्मचारियों की कमी जल्द दूर होगी। कर्मचारी भर्ती के लिए राजभवन ने मंजूरी भी दे दी है। राज्यपाल एवं कुलाधिपति आनंदीबेन पटेल के विशेष कार्याधि-, कार्याधि-, कार्याधिकारी ने सभी राज्य विश्वविद्यालय के कुलपतियों को पत्र भेजकर गैर शैक्षणिक कर्मचारी रिक्त पदों का ब्यौरा मांगा है। रिक्त पदों की जानकारी मिलने के बाद में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजी जाएगी। इसके बाद में रिक्त पदों के सापेक्ष में भर्ती की प्रक्रिया शुरू होगी। ज्ञात हो कि प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों में कर्मचारियों की भारी कमी है। ऐसे में कामकाज प्रभावित हो रहा है और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के विशेष कार्याधिकारी की ओर से जारी आदेश के अनुसार ब्यौरा मांगा गया है कि विश्वविद्यालय प्रशासन को नाम, अधियाचन भेजने की तिथि, कितने पदों के लिए अधियाचन भेजा गया, अधियाचन से संबंधित अगर कोई आपत्ति हो आयोग द्वारा की गई हो, यदि हाँ तो आपत्ति की तिथि और विश्वविद्यालय द्वारा आपत्ति पर प्रत्युत्तर दिया गया हो तो उसकी जानकारी राजभवन को देनी होगी। इसके प्रारूप राजभवन को उपलब्ध होने के बाद में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजा जाएगा, फिर भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। मैं आप लोगों को बता दूं, इसके पहले भी जूनियर असिस्टेंट के अलग-अलग जो विभाग हैं उन विभागों का जो अधियाचन है यूपी ट्रिपल एस सी पहुंच गया है। तो इनकी एक संयुक्त परि-, जो परीक्षा होगी पीईटी, पीईटी के बाद में इन ये जो भर्ती होगी उस भर्ती पर सीधे स्किल टेस्ट को बुला लिया जाएगा। और नीचे लिखा है कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय और उत्तर प्रदेश राजस्व मुक्त विश्वविद्यालय को राजभवन का पत्र मिलने के बाद कर्मचारी के रिक्त पदों का ब्यौरा भी भेज दिया है। तो अभी ब-, बहुत सारे ऐसे विश्वविद्यालय हैं जिन्होंने ब्यौरा भेज भी दिया है और बहुत सारे ऐसे विश्वविद्यालय जिनको अभी भेजना है। हालांकि इसके बारे में लगभग, अ, दो चार दिन पहले ये चार तारीख का समाचार पत्र है, इसमें भी दिया हुआ है कि किस किस विभाग में कितने कितने पद खाली हैं और कहाँ कहाँ से ब्यौरा मांगा गया है। यहाँ पर पूरे जो विश्वविद्यालय हैं उनकी लिस्ट है।
केवल वीडियो का उद्देश्य मात्र ये बताना है कि इस बार जो 2021 में भर्ती आनी है, जूनियर असिस्टेंट इत्यादि की जो भर्ती है, बहुत ज़्यादा पदों की भर्ती होगी और फिर ये जो अवसर है दोबारा जल्दी नहीं मिलने वाला है, क्योंकि भर्तियों का जो भी साल होता है वो चुनावी वर्ष में ही होता है और ये चुनावी वर्ष है 2021, इसलिए आपको अलग-अलग विभागों से बहुत सारी भर्तियां देखने को मिलेंगी, इसलिए आप लोग अपनी पढ़ाई में भी ध्यान देते रहें। और ये जो सूचना है ये आज के समाचार पत्र में है, यहाँ पर तारीख देख सकते हैं 8 जनवरी शाम को लगभग साढ़े छः बजे की सूचना। इसके बाद में अगली सूचना है मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती की। 8 तारीख से इसके आवेदन होने, होने थे और अब ये जो भर्ती है स्थगित हो गई है। यहाँ पर लिखा हुआ मध्य प्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने मध्य प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल के 4000 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया स्थगित कर दी है। भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया आज से यानी कि 8 तारीख से शुरू होनी थी और अब ये नहीं बताया गया है कि इसकी जो आवेदन है वो कब शुरू होंगे। इसके पहले भी एक बार स्थगित हो चुकी है। अगली सूचना है नई शिक्षक भर्ती की और यूपीटीईटी की। आज विजय कार किरण आनंद जो स्कूली शिक्षा महानिदेशक हैं वो प्रयागराज आए थे। कुछ विद्यार्थी थे जो, जो उनके पास गए और जिन्होंने ज्ञापन दिया यूपीटीईटी के लिए और नई शिक्षक भर्ती के लिए
कल शाम को ज्ञात हुआ कि स्कूली शिक्षा महानिदेशक विजय किरण आनंद जी आज इलाहाबाद में रहेंगे।
ज्ञापन दिया है और कहा है कि जो जल्द से जल्द नई शिक्षक भर्ती की घोषणा की जाए और यूपीटीईटी का विज्ञापन निकाला जाए। और इन्होंने भी आश्वासन दिया है कि अगली जो मीटिंग होगी उनकी शिक्षा विभाग की, उसमें इस बात को रखा जाएगा। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की शेष सीटों में लगभग जो बाईस हज़ार पद रिक्त रह गए थे, चालीस पैंतालीस कटाप पर जो भर्ती हुई थी, इसलिए बहुत सारे विद्यार्थी उसको पास नहीं कर पाए थे और वो पद शेष हैं। उन पदों को भरने के लिए कुछ विद्यार्थी कोर्ट चले गए हैं और उस मामले की जो सुनवाई है वो सोमवार को होनी है। ये देख सकते हैं काज लिस्ट जारी हो गई है, एसीएल 2 नंबर पर ये केस लगा हुआ है। तो ये हो गई आज की अपडेट। अपडेट आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।